नमस्कार आप देखाए हैं बियाजी नियूस पडोधरा शहर के गोर्वा इलाके से ये बड़ी खबर सामने आई है जहां के निवासी बीते 2-3 तीन दिनों से सहरीली गैस हवा में होने की समस्या से जूच रहे है ये समस्या 2-3 दिनों से हो रही है लेकिन अब बीच्यों की त्यों है हाला कि कल तो इस समस्या के चलते 2-3 महिलाओं को काफी ज्यादा उल्टिया हो रही थी और अन्या लोगों को सास लेने में दिक्कते हो रही थी इस मामले की पेशकष कॉर्पोरेटर राजेश पजापती से की गई थी हाला कि कॉर्पोरेटर राजेश पजापती की और से लोगों को ये आश्वाशन दिया गया कि जल से जल ये समस्या सुलच जाई जाएगी हलाकि इस मामले में निवासी रोजश चताते हुए चल से जल इस समस्या को हल करने की मांग साचा कर रहे है लेकिन इस मामले के सामने आने के बाद कई सवाल उठ खड़े होते हैं कि आखिरकार रेसिडेंसियल एरिया में जहरीली गैस क्यों छोड़ी जा रही है आखिरकार कौन सी कंपनी की वज़े से बहां के लोगों को इन दिक्कतों का सामना करना पड़ रहा है और सबसे बड़ा सवाल की बडोद्रा महानगर पाली का प्रशाशन इस मामले में हरकत में कब आएगा अगर किसी को भी इस बीज कोई नुकसान पहुचता है तो उसका जिम्मेदार कौन होगा एटले पची अमारा कॉपरेटर ने आमें पौन कहिलो अमारा कॉपरेटर रहे हूँ कईवी एक माना समोगरू चुवाज करीलो आ लगबग चार दिवस्ती पॉपलेम चे पन आजे थोड़ो वधा रहे है मारा ख्यालती यहुचे के रात्रे रात्रे आलोगको गेसट्राइगा कोई रहा है खैक कोई जातनों और नाना ना भाड़ाकों ने खाटी ने हूँच ही जूचता है वड़ीलो ने नुकसान कारक्तशे डायबीटीस होए हमारा वड़ीलोंने गर्मो डायबीटीस है अब खबरों से लगातार अपडेट रहना हुआ आसान बी आरजी न्यूज आपके मोबाइल स्क्रीन पर आज ही बी आरजी न्यूज की मोबाइल एप गूगल प्ले स्टोर और एप स्टोर से डाउनलोड करें और खबरों से लगातार जुड़े रहें